तो लीजिए फ्रेंड्स, आ गया बिल्कुल सस्ते में, बिल्कुल कम सामान में, बिल्कुल घर के सामानों से इस तरह से आप मिठाई बना के तैयार कर सकते हैं। बिल्कुल रसीली, जूसी, बिना मावा, बिना कंडेंस मिल्क, बिना घी, बिल्कुल ही कम खर्च में आप ढेर सारा बना के तैयार कर सकते हैं। तो दीपावली पूजा आ गई तो आप ज़रूर बनाइए। तो चलिए मैं रेसिपी बताती हूँ।
हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी को आपके अपने चैनल Yum Moms Kitchen में। तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी? जरूर अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स आप सबसे निवेदन है, अगर मेरी वीडियो थोड़ा भी पसंद आती हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। साथ साथ बेल आइकन की घंटी भी दबाना मत भूलिएगा, जिससे कि आने वाली हर नोटिफिकेशन आपके पास सही समय पे मिल सके।
तो एक बाउल हम सूजी ले लेंगे। सूजी हम अगर मोटा हो तो आप एक बार ग्राइंड कर लीजिएगा, अगर मेही हो तो ऐसे ही रख सकते हैं। तो मेरा पतला ही है, लेकिन फिर भी हम थोड़ा सा ग्राइंड कर लेते हैं। बिल्कुल हल्का हम पीस लेंगे तो बिल्कुल बारीक हो जाएगी। इसको एक बड़ा बाउल में हम डालते जाएंगे। उतना ही जितना हम सूजी लिए थे उतना ही हम मैदा लेंगे। मैदा को अच्छे से हम पहले ही छान लिए थे। अब इसमें फ्लेवर के लिए हम इलायची पाउडर डाले हैं। अब घर का फ्रेश दही तीन चम्मच हम दही फ्रेश डालेंगे। अब इसको हम मिक्स करेंगे। अब इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, सूखा रह गया तो इसको हम थोड़ा सा और ढीला करने के लिए आपके पास अगर दूध हो तो दूध डालिए, नहीं तो दूध का भी कोई ज़रूरी नहीं है, ये पानी भी आप डाल सकते हैं। तो हम देखिए छोटा कप से दूध लिए थे, जितना लगता है उतना ही लगाएंगे और बच भी जाएगा, क्योंकि हमको ज़्यादा इसको पतला नहीं करना है। तो इसको हम मिलाते जाएंगे। तो देखिए आधा कप ही दूध मेरा लगेगा, अब लगेगा नहीं। तो इसी में हम साथ साथ बेकिंग पाउडर अगर घर में हो तो ज़रूर डालें, बेकिंग सोडा ना इस्तेमाल कीजिएगा, बेकिंग पाउडर से अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो इसको हम अच्छे से डाल के फेंट देंगे। अब इसको हम 10 मिनट सेट होने के लिए हम छोड़ देते हैं। तो ढक के हम 10 मिनट छोड़ देते हैं। तब तक चलिए चाशनी बना लेते हैं। दूध देखिए मेरा बच भी गया। तो चाशनी के लिए एक हम बर्तन चढ़ाएंगे, पैन हो या कढ़ाई हो जो भी हो वो आप चढ़ा देंगे। एक कप पानी डालेंगे। अब देखिए जिसे हम मैदा सूजी नापे थे ना, उसे उसी बाउल से हम थोड़ा सा चीनी हम ज़्यादा डाले हैं। अब इसको घुलने देते हैं। तो फ्लेम हाई कर दीजिएगा, जल्दी घुल जाएगी। तो इसमें हम थोड़ा सा कलर लाने के लिए थोड़ा सा हम कलर डाल दिए हैं। तो आपके पास अगर केसर भी हो तो डाल सकते हैं, नहीं हो कलर तो थोड़ा सा हल्दी भी डाल सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो डाल सकते हैं। अब इसको हम चला देंगे। चाशनी को भी हम पाँच से सात मिनट पकाएंगे, ज़्यादा नहीं पकाएंगे। आप फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
तो बीच बीच में हम चेक भी करते जाएँगे। अभी थोड़ा सा और होगा। बिल्कुल हमको गाढ़ा नहीं चाहिए, बिल्कुल चिपचिपा चाहिए। जिस तरह से जिलेबी में कैसा होता है उसी तरह से। अब देखिए हम चेक कर लेते हैं। गैस का फ्लेम ऑफ कर दिए, चेक कर लेंगे, बिल्कुल हो गया है परफेक्ट। तब इसको हम दूसरा चूल्हा पे रख देंगे। अब दूसरा पैन हम लेंगे। अब दूसरा पैन में आप रिफाइन ऑयल यूज कीजिए या घी यूज कीजिए, आप जो आप खाना पसंद करते हैं वो ले सकते हैं। तो हम रिफाइन ऑयल ही डाल रहे हैं। तो देखिए दस मिनट इधर भी सेट हो गया, थोड़ा सा गाढ़ा हो गया। फिर भी हमको इसमें दूध या पानी कुछ यूज नहीं करना है, बिल्कुल परफेक्ट है। तो इसको हम थोड़ा सा और फेंट लेंगे। देखिए इस तरह का ही बेटर चाहिए। अब एक कोई पाइपिंग बैग हो तो हम पाइपिंग बैग ले लिए। अगर पाइपिंग बैग ना हो तो दूध का थैली हो या कोई भी आपके पास प्लास्टिक का पैकेट हो वो आप ले सकते हैं। तो इस तरह से लेके आप उसमें डाल लीजिए। तो हम एक नीचे कप डाल दिए हैं, उसी में हम पाइपिंग बैग को डाल के इसमें सारे भर लेंगे। और डिजाइनिंग के लिए थोड़ा सा हम नोजल लगा दिए हैं। आपके पास नहीं हो तो कोई बात नहीं, थोड़ा सा हम पैकेट को ही अच्छे से डिजाइनिंग से काट लेंगे तो अच्छा से बिल्कुल डिजाइन बनेगा। प्लेन भी बनेगा तो कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल आराम से खा सकते हैं। तो फिर हम पैन में तेल गरम हो गया, बिल्कुल धीमा ही फ्लेम कर दीजिएगा क्योंकि ज़्यादा हीट हमको नहीं चाहिए। तो धीमा फ्लेम पे ही बिल्कुल इस तरह से हम छोटे छोटे बड़े बड़े जैसे आपको पसंद है। तो फ्रेंड्स हम दोनों साइज आपको बताएंगे। तो चलिए पहले बड़ा बड़ा साइज भी हम बना लेते हैं, फिर छोटा छोटा भी बनाएंगे। तो बच्चे हो आप हो जैसे पसंद हो तो उस तरह से आप बना के खा सकते हैं। तो देखिए बनाने में भी कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी, बिल्कुल ही एक तरह से समझिए जलेबी तरह से ही आप घर में गर्मा गर्म बना के खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको अगर बनाने का मन हो, जब भी कुछ मीठा खाने का मन हो, कुछ स्पेशल, तो ज़रूर बना के खा सकते हैं। जब डालना हो जाएगा तो फ्लेम थोड़ा मीडियम कर दीजिएगा, पहले लो करके ही डालिएगा, नहीं तो हाथ भी जलने का डर रहता है। फिर मीडियम कर दीजिएगा, मीडियम पे ही इसको दो से तीन मिनट पका लीजिएगा। तो देखिए दोनों तरफ हम उलट पलट के अच्छे से हम पका लेंगे। इसको बिल्कुल क्रंची क्रंची फूला भी है, देख रहे हैं फ्रेंड्स, जैसे डाले थे उसका डबल हो गया है। तो फूल फूल के तो बड़ा और बड़ा हो गया है, छोटा भी बड़ा बड़ा हो गया है। तो बिल्कुल तैयार हो गया है। तब इसको हम निकाल लेते हैं। निकाल के हम चाशनी में डालेंगे। तो चाशनी भी मेरा गरम है, चाशनी बिल्कुल हल्का गरम रहना चाहिए। अगर ठंडा हो जाए तो थोड़ा सा हल्का फ्लेम पे इसको गरम कर लीजिएगा। अब इसको अच्छे से हम डुबो लेंगे।
इधर पैन हम हल्का लो कर देंगे तो ठंडा हो जाएगी। तो इसमें हम दूसरा बैच का डालेंगे। इधर इसमें हम रस भरने देते हैं। तो दूसरा बैच का भी हम छोटा छोटा बनाएँगे, क्योंकि छोटा है जो सबको प्यारा लगता है। तो देखिए छोटा छोटा हम बिल्कुल आराम से इसको डालेंगे। दिखने में भी काफ़ी सुंदर भी लग रहा है फ्रेंड्स। तो इसे बनाइएगा ज़रूर, क्योंकि कम खर्च में, ज़्यादा खर्च भी नहीं है। जब भी कुछ मीठा खाने का मन हो तो बिल्कुल कम खर्च में, दस से पंद्रह रुपये में आप ढेर सारा बना के तैयार कर सकते हैं। बिल्कुल आसान है। तो कभी कभी क्या होता है, अगर जलेबी खाने का मन हो तो मार्केट जाने में आसकत लगता है तो आप घर में भी बना सकते हैं। बिल्कुल जलेबी या मालपुआ बोलिए या गुलाब जामुन बोलिए, उस तरह का ये स्वाद मिलेगा आपको। देखिए कितना छोटा छोटा डाले हैं, फिर भी फूल फूल के कितना बढ़िया लग रहा है। कलर भी सुंदर लगेगा फ्रेंड्स, यकीन मानिए खाने में भी काफ़ी टेस्टी लगेगा। तो दूसरा जो बैच हम इसमें डाल देंगे ग्रेवी में, वो चाशनी में, और चाशनी वाला जो पहले डाले थे उसको हम साइड कर देंगे, इसको अच्छे से हम डुबो देंगे और पहले जो डाले थे उसको हम दूसरा प्लेट में हम निकालते जाएँगे। पाँच मिनट में चाशनी में रखने से भी पूरा अच्छे से डुबो जाता है। तो तेल भी मेरा बच गया। तो देखिए सारे हम तैयारी कर लिए। कितना रसीली, कितना सॉफ्ट, कितना रसीली, कितना दिखने में भी काफ़ी टेस्टी लग रहा है। तो फ्रेंड्स देखिए अंदर तक अंदर तक देखिए पूरा जूस जूस भरा हुआ है। बिल्कुल मुंह में धरते भी घुल जाएगा, बिल्कुल स्पंजी। अब मिठाई इसके सामने फेल है। तो दिखने में भी काफ़ी टेस्टी फ्रेंड्स लग रहा है। तो फ्रेंड्स इस दीपावली में या पूजा में जब भी आपको मन हो या ऐसे ही अगर मन हो तो ज़रूर खाइएगा। अगर थोड़ा भी मेरी वीडियो पसंद आती हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करते जाइएगा, साथ साथ शेयर भी कीजिएगा। तो दिखने में आपको कैसा लगा? वाह, हमें तो काफ़ी पसंद लगा, बच्चे भी मेरे काफ़ी पसंद होके खाए हैं। तो फ्रेंड्स आप भी ज़रूर इसे बनाइए और खाइए। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.